जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों बात कर लेते हैं सिपाही भर्ती जो आपकी चल रही है, उसके जो केंद्र है वो कितने केंद्र बनाए गए हैं, कितने अभ्यर्थी एग्ज़ाम देने वाले हैं, और साथ ही बात करेंगे कि आपके जो एडमिट कार्ड है वो कब आ रहे हैं, तो इसके ऊपर बात करने वाले हैं दोस्तों। दोस्तों अखबार की कटिंग के माध्यम से ये जानकारी आई, इसके बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों जो आपकी सिपाही भर्ती चल रही है, इसके जो केंद्र बनाए गए हैं वो 2377 केंद्र टोटल केंद्र बनाए गए हैं पूरी यूपी में। और जो अभ्यर्थी हैं वो आपके अड़तालीस हज़ार सॉरी अड़तालीस लाख सत्रह हज़ार चार सौ इकतालीस अभ्यर्थी इसमें आवेदन देने वाले हैं। इतने जो अभ्यर्थी हैं पुरुष महिला दोनों को मिलाकर के टोटल जो अभ्यर्थी हैं वो अड़तालीस लाख सत्रह हज़ार चार सौ इकतालीस टोटल अभ्यर्थी एग्जाम देने वाले हैं। दोस्तों आगे बात कर लेते हैं आगे बात कर लेते हैं सिपाही नागरिक पुलिस के साठ हज़ार दो सौ चवालीस पदों पर होने वाली सीधी भर्ती की लिखित परीक्षा में अड़तालीस लाख सत्रह हज़ार चार सौ इकतालीस अभ्यर्थी हिस्सा लेंगे। इसके लिए सभी पिचहत्तर ज़िलों में दो हज़ार तीन सौ सतहत्तर परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। दोस्तों यूपी में पिचहत्तर ज़िले हैं और पिचहत्तर ज़िलों में जो टोटल जो परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं वो दो सौ दो हज़ार तीन सौ सतहत्तर टोटल परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं जहां पर आपकी परीक्षा होने वाली है। और दोस्तों जैसे कि हमें अन्य राज्य के जो अभ्यर्थी वो कमेंट कर रहे थे कि सर हमारा जो पेपर है कि हमारा पेपर यूपी में होगा या कहाँ होगा, अब उनको भी ये जानकारी मिल गई होगी कि उनका जो पेपर है वो यूपी में ही होने वाला है, यूपी के किसी भी ज़िले में उनका जो एग्ज़ाम है वो होने वाला है। आगे बात कर लेते हैं। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड की अध्यक्ष डीजी रेणु श्रीमान डीजी रेणुका मिश्रा जी ने आगामी 17 और 18 फरवरी को चार पालियों में होने वाली परीक्षा के आयोजन के लिए सभी जिलों के डीएम और पुलिस कप्तानों को परीक्षा केंद्र की व्यवस्था कराने के लिए व्यवस्था व्यवस्था कक्ष निरीक्षकों की तैनाती के मान को नोडल अफसर बनाने के संबंध में अहम दिशा निर्देश जारी किए हैं। यानी कि जो महोदय हैं, जो, जो भर्ती बोर्ड की जो अध्यक्ष हैं श्रीमान डीजी रेणुका मिश्रा जी हैं, उन्होंने जो आपका यूपी के सभी ज़िले जहां आपके परीक्षा होने वाली है, सभी ज़िलों के जो उच्च अधिकारी हैं, जो वहाँ के डीएम हैं और कप्तान हैं, कप्तान महोदय हैं, उन सभी को अवगत कराया कि आपके जहाँ भी केंद्र बने हैं परीक्षा के, वहाँ की जानकारी दें और वहाँ पर जो शिक्षक परीक्षा कराने वाले हैं उनको और निरीक्षकों की तैनाती के और वहाँ की व्यवस्था के संबंध में हमें दिशा निर्देश दें, वहाँ की देखभाल देख रेख करें और वहाँ की व्यवस्था बनाएं। आगे बात कर लेते हैं।
डीजी महोदय रेणुका मिश्रा जी ने बताया कि 17 और 18 फरवरी को दो दो पालियों में परीक्षा आयोजित की जाएगी। यानी कि जो आपकी परीक्षा है वो 17 तारीख में दो पाली में होगी और 18 तारीख में ही दो पाली में होगी। टोटल परीक्षा आपकी चार पाली में होने वाली है। प्रत्येक पाली में बारह लाख चार चार हज़ार तीन सौ साठ अभ्यर्थी परीक्षा देंगे। यानी कि जो पाली बनाई है, प्रत्येक पाली में बारह लाख चार चार हज़ार तीन सौ साठ अभ्यर्थी एक पाली में परीक्षा देने वाले हैं देने वाले हैं। इस प्रकार से चार पालियों में ये परीक्षा आपकी होने वाली है। एक पाली में लगभग बारह लाख अभ्यर्थी परीक्षा देंगे, तो ये चार पालियों में इसे बांट दिया गया है। आगे बात कर लेते हैं, प्रत्येक पाली में बराबर अनुपात में पुरुष महिला पुरुष महिला बराबर अनुपात में पुरुष और महिला जो परीक्षाएँ वो देंगे। तो इन्हें बारह लाख यानी कि चार पाली में बांट दिया गया है। प्रत्येक पाली में चार बारह लाख जो अभ्यर्थी हैं वो परीक्षा देंगे। अभ्यर्थी परीक्षा देंगे। पुख्ता सुरक्षा बंदोबस्त के लिए प्रत्येक ज़िले के अलावा भर्ती बोर्ड मुख्यालय में भी दो कंट्रोल रूम बनाए गए हैं। यानी कि जो आपकी सुरक्षा होगी, अगर आपके दिमाग में ये चल रहा है कि हम किसी प्रकार की नकल करें या कुछ लेकर के जाएं तो उसे दिमाग से निकाल देना। बहुत से सॉल्वर बैठा देते हैं अपने स्थान पर, ऐसा कभी ना करना। कुछ भी आपको लेकर के नहीं जाना है, अपने ही दिमाग से अपनी ईमानदारी से पेपर करना है, क्योंकि किसी प्रकार की आपकी कुछ भी इस भर्ती में धांधलेबाजी होने वाली नहीं है, किसी प्रकार की नकल इसमें चलने वाली नहीं है। और जो सुरक्षा है वो अच्छी प्रकार से सुरक्षा बना दी गई है। और जो मुख्यालय है, भर्ती मुख्यालय, भर्ती बोर्ड है मुख्यालय, वहाँ भी दो कंट्रोल रूम बनाए गए हैं इनकी देखभाल के लिए। आगे बात करें, जहाँ परीक्षा केंद्रों की रियल टाइम मॉनिटरिंग की सुविधा रहेगी, यानी कि जो समय सीमा है वो ठीक रहेगा। परीक्षा केंद्रों का मॉनिटरिंग मॉनि मॉनिटरिंग होगी, वहाँ की सुविधा रहेगी, मॉनिटरिंग के द्वारा सुविधा की जाएगी, किसी प्रकार की कोई भी गलत काम नहीं होने वाला है। परीक्षा केंद्र पर लगाए गए सीसीटीवी की लाइव फीड सीधे कंट्रोल रूम को मिलेगी। दोस्तों, जो आपकी कैमरा, आपके एग्जाम हॉल में कैमरा लगे होंगे, वहाँ की जो वीडियो होगी वो डायरेक्ट यानी कि लाइव जो वीडियो है वो वहाँ पर भर्ती बोर्ड में के कंट्रोल रूम में डायरेक्ट वो देखी जाएगी। अगर किसी प्रकार की कुछ हलचल या कुछ नज़र आता है तो डायरेक्ट ही वो रिकॉर्डिंग भी होगी और साथ ही वहाँ देखी भी जाएगी। आगे बात कर लेते हैं, केंद्रों पर पूरी जांच पड़ताल के बाद ही अभ्यर्थी प्रवेश कर सकेंगे। पूरी जांच जांच पड़ताल होगी, जब आप गेट के अंदर जाओगे वहां आपकी पूरी जांच पड़ताल होगी, उसी के बाद ही आपको क्लासरूम में भेजा जाएगा। अगर आपके पास किसी प्रकार का कुछ पाया जाता है गलत तो आपको वहाँ से हटा दिया जाएगा, आपको अंदर नहीं लिया जाएगा।
आगे बात कर लेते हैं। उन्होंने बताया कि सीधी भर्ती की लिखित परीक्षा के admit card 10 फरवरी को जारी किया जा सकता है, जिसे भर्ती बोर्ड की वेबसाइट से डाउनलोड करना होगा। यानी कि जो आपके admit card हैं वो 10 फरवरी को जारी किए जा सकते हैं, क्योंकि अभी पूरी क्लियर नहीं किया कि हाँ 10 फरवरी में आने वाले हैं। तो आपके 10 फरवरी से 12 फरवरी के मध्य आपके admit card जारी हो जाएंगे। तो आपके जो admit card है वो 10 के बाद आने शुरू हो जाएंगे। तो आप जो admit card है वो अपने यूपी पुलिस की वेबसाइट से वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं अपना admit card. तो आपके admit card भी आपके 10 तारीख के बाद आने शुरू हो जाएंगे। दोस्तों दोस्तों जो आपकी परीक्षा है काफ़ी बड़ी परीक्षा है, इसका बड़ा ही बंदोबस्त किया गया है। लगभग आपकी जो परीक्षा है दो दिन में दो दिन में होने वाली है। चार पालियों में परीक्षा होगी। हर पाली में शामिल होंगे बारह लाख अभ्यर्थी, लगभग बारह लाख चार हज़ार तीन सौ साठ यानी कि बारह लाख अभ्यर्थी हर एक परीक्षा में शामिल होंगे। भर्ती बोर्ड ने परीक्षा केंद्र कक्ष निरीक्षक नोडल अफसर बनाने का डीएम को दिया निर्देश। जो जिले के अधिकारी होते हैं उनके लिए निर्देश दिया है कि आप परीक्षा केंद्र बनाएं, अधिक नोडल अफसर बनाने चुनें और वहाँ की व्यवस्था करें, क्योंकि परीक्षा अब आपकी आने वाली है। आज आपकी सात तारीख हो चुकी है और जो परीक्षा है आपकी सत्रह तारीख में स्टार्ट हो जाएंगे। तो आप आपके पास बहुत ही कम समय है और अपनी अच्छी तैयारी करें कि आपको ये जानकारी होगी होगी कि आपके जो परीक्षा केंद्र हैं वो आपके जो अगर आप यूपी के रहने वाले तो आपके यूपी के अंदर ही रहने वाले हैं और जो परीक्षा केंद्र हैं आपके घर से ज़्यादा दूरी पर नहीं रखे जाएंगे, क्योंकि परीक्षा केंद्र काफ़ी हैं। तो आपके सुविधा के अनुसार ही परीक्षा केंद्र रखे जाएंगे, क्योंकि अभ्यर्थी ज़्यादा हैं जिसकी वजह से ज़्यादा भीड़ भाड़ रहेगी, तो उस वजह से ज़्यादा दूर परीक्षा केंद्र नहीं बनाए जाएंगे, नज़दीकी परीक्षा केंद्र आपके बनाए जाएंगे। तो परीक्षा केंद्र के बारे में भी आपको पता लग जाएगा, दस तारीख के बाद पता चल जाएगा कि आपके परीक्षा केंद्र कहाँ है, किस समय आपका परीक्षा होने वाली है। तो दोस्तों ये तो थी आप आपके लिए जानकारी जिसका आप बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। Thank you, धन्यवाद दोस्तों।